नमस्कार, biosolutions के इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम इस वीडियो में dna Double helix का महत्व क्या है, उसकी विशेषताएं क्या हैं, उसके बारे में जानेंगे। दोस्तों, हम इसके पहले वाले वीडियो में dna अर्थात polynucleotide chain का निर्माण कैसे होता है, उसकी संरचना क्या होती है, हम देख चुके हैं। अब ये डबल स्ट्रैंड dna जो बना हुआ है, इसका विशेषता क्या हुआ, क्या होता है, ये जानेंगे। यही dna का डबल स्ट्रैंड होता है जिसको केमिकल संरचना के आधार पर बनाया गया है। इस संरचना का निर्माण कैसा हुआ आप जान चुके हैं। आज हम जानेंगे कि ये जो द्विलड़ीय dna है इसका विशेषता क्या है। तो आइए देखते हैं सबसे पहले कि dna दो लड़ी वाली रचना होती ही है, अर्थात जब polynucleotide chain दो लड़ी में व्यवस्थित हो जाते हैं उसी को dna कहा जाता है। dna के निर्माण में दोनों polynucleotide chain एक दूसरे के समानांतर व्यवस्थित हो जाते हैं, एक दूसरे के समानांतर। जैसे एक पहली लड़ी हो गई और एक दूसरी लड़ी हो गई। समानांतर लड़ियों में दोनों लड़ी का जो दिशा होता है एक दूसरे के अनुपूरक होता है। सबसे पहली बात कि इन दोनों लड़ियों में क्षारों की जो दिशा होगी या लड़ियों की जो दिशा होगी एक दूसरे के अनुपूरक अर्थात विपरीत होती है। जैसे यदि हम बात करें इस पहली लड़ी की बात करें तो इसकी दिशा है फाइव इंड से थ्री इंड है, इसका अंतिम छोर है थ्री इंड, इसका प्रारंभिक छोर है फाइव इंड। तो इस लड़ी की दिशा हो जाएगी अब पांचवें छोर से तीसरे छोर। यही अब दूसरे लड़ी की बात करेंगे तो इसका अनुपूरक होगा अर्थात विपरीत होगा। जैसे दूसरे क्षार की दिशा होगी तीसरा छोर से पांचवा छोर, या देखिए तीसरा छोर से लेकर के पांचवा छोर। अब दूसरी बात कि dna के जो लड़ी का निर्माण हुआ, दोनों स्ट्रैंड का जो निर्माण हुआ है, इस स्ट्रैंड में आधार का निर्माण या बेस का निर्माण कहें हम तो यह शुगर हो गया और यह फॉस्फेट हो गया। अर्थात कहेंगे हम कि dna polynucleotide chain में शुगर और फॉस्फेट, शुगर और फॉस्फेट ये दोनों आधार यानी स्तंभ का निर्माण करते हैं और इस आधार से नाइट्रोजनी क्षार प्रक्षेपित हुआ है, मतलब आधार से यह अलग हुआ है। जिस प्रकार इसका, इसको हम वर्णन करने के लिए कह सकते हैं कि जिस प्रकार सीढ़ी का निर्माण होता है तो सीढ़ी में किनारे जो स्तंभ होते हैं और बीच में स्टेप बनाए जाते हैं, ठीक उसी प्रकार dna की यही लड़ियाँ सीढ़ी के आकार की बन जाती हैं, जिसमें एक स्तंभ और दूसरा स्तंभ। इस स्तंभ में जो नाइट्रोजनी क्षार प्रक्षेपित हुआ है मध्य में, यही स्टेप का निर्माण कर लेता है। तीसरी बात यह होती है कि जो क्षार प्रक्षेपित हुआ है बीच में, मध्य में, क्षारों के मिलने का अनुक्रम निश्चित होता है। पॉलीन्यूक्लियोटाइड की दोनों लड़ियों में क्षारों के मिलने का अनुक्रम हमेशा निश्चित होता है, जिसमें हमेशा यदि एक लड़ी में क्षार का अनुक्रम ए है या ए क्षार प्रक्षेपित हुआ है तो दूसरे लड़ी में यह टी होगा, अर्थात एडेनिन, थाइमिन ये दोनों प्रक्षेपित होंगे। उसी तरह से थाइमिन और एडेनिन प्रक्षेपित यहाँ हुआ है। गुएनिन और साइटोसिन हमेशा एक साथ प्रक्षेपित होकर के जोड़ी बनाते हैं, या साइटोसिन गुएनिन हमेशा एक साथ जो प्रक्षेपित होकर जोड़ी बनाते हैं। इसमें ये भी आप जानेंगे कि जो क्षार का प्रक्षेपित हुआ हो निश्चित अनुपात में रहेगा, निश्चित अनुक्रम में होता है, निश्चित दूरी में होता है। तो सबसे पहले जानते हैं हम कि दो न्यूक्लियोटाइड के बीच हमेशा, जैसे थाइमिन और एडेनिन के बीच हमेशा हाइड्रोजन बॉन्ड जुड़ा रहेगा। इस सीढ़ी का स्टेप जो बन रहा है, इस स्टेप में थाइमिन और एडेनिन के बीच हमेशा हाइड्रोजन डबल बॉन्ड बनता है, जबकि साइटोसिन गुएनिन के बीच हमेशा हाइड्रोजन ट्रिपल बॉन्ड बनता है। इसके द्वारा ये जुड़े रहते हैं। इसमें क्षारों का जो डिस्टेंस है वो भी निश्चित होता है। जैसे थाइमिन और एडेनिन के बीच की दूरी होती है ग्यारह दशमलव एक एंगस्ट्रम, और वहीं गुएनिन साइटोसिन या साइटोसिन गुएनिन के बीच की दूरी होगी दस दशमलव आठ एंगस्ट्रम। अर्थात इसके बीच की दूरी जो है दस दशमलव आठ एंगस्ट्रम होगी, थाइमिन एडेनिन के बीच की दूरी होगी ग्यारह दशमलव एक एंगस्ट्रम। dna का जो कुंडली बनता है, आप ये भी जानते हैं कि दोनों लड़ियां एक दूसरे के समानांतर राइट हैंडेड घड़ी के सुई के समान आकर मुड़ जाती है और dna का कुंडली ऐसे बना लेते हैं, लिपट जाती है, dna कुंडली का निर्माण हो जाता है। जैसे इसको हम छोटे तौर पे यहाँ समझ सकते हैं, ये dena का कुंडली बन जाता है।
जिसमें दो लड़ियां एक दूसरे के समानांतर आके व्यवस्थित हो जाती हैं। तो एक कुंडली के निर्माण में, एक कुंडली के प्रत्येक कुंडली के निर्माण में दस जोड़े न्यूक्लियोटाइड भाग लेते हैं। टेन पेयर न्यूक्लियोटाइड या नाइट्रोजन क्षार भाग लेता है। और इसमें ये भी कह रहा है कि दो न्यूक्लियोटाइड के बीच की दूरी, दो क्षार उनके बीच की दूरी जो होती है तीन दशमलव चार माइक्रोमीटर नैनोमीटर होता है, तीन दशमलव चार नैनोमीटर होता है। तो हमने कहा कि एक कुंडली के निर्माण में दस जोड़े नाइट्रोजन क्षार भाग ले रहे हैं और प्रत्येक क्षार के बीच या प्रत्येक कुंडली के बीच तीन दशमलव चार नैनोमीटर का ये डिस्टेंस होगा। तो अब कहें हम कि प्रत्येक क्षार के बीच दूरी क्या होगी, तो यही होगा तीन दशमलव चार बाई टेन कर देंगे, जिससे आएगा इसका सॉल्व आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री नैनोमीटर, अर्थात दो क्षार के बीच की दूरी zero point three four nanometre होती है। dna का जो ये सीरा बन रहा है, इस सीरा में निश्चित अनुपात में जुड़ा रहेगा, अर्थात इसमें जो पायरिमिडिन और प्यूरिन क्षार बन रहे हैं, इस ये भी निश्चित अनुपात में पाए जाते हैं। ये सभी विशेषताएं हैं Double helix DNA का। जैसे हमने कहा कि यदि एक क्षार में पायरिमिडिन की जितनी संख्या होगी तो दूसरे लड़ी में प्यूरिन की संख्या भी उतनी ही होगी। जैसे यहाँ एडिनिन है तो ये थाइमिन जुड़ा हुआ है, अर्थात तो जितनी संख्या में एडिनिन रहेंगे उतनी ही संख्या में थाइमिन भी रहेंगे। हाँ, ऐसा हो सकता है कि पायरिमिडिन और प्यूरिन का अनुपात अलग-अलग हो सकता है। यदि पायरिमिडिन की संख्या अगर कहीं चार है तो प्यूरिन की संख्या चार या अधिक हो सकती है, कम या अधिक हो सकती है, लेकिन संख्या जो है नाइट्रोजन क्षारों की जो संख्या है वो निश्चित अनुपात में ही रहेंगी, उनकी संख्या निश्चित होती है हमेशा। ये Double helix DNA की विशेषताएं हैं जिसने आपको आप इसको डायग्राम की तरह से बेहतर तरीके से समझ लिया है। ये दोनों लड़ियाँ कुंडलित हो जाती हैं। कुंडली में आपने क्षारों की स्थिति को भी समझ लिया, इसके दूरी को भी समझ लिया।
अब हम अगले वीडियो में जानेंगे इस लंबे dna का पैकेजिंग कैसे होता है, अर्थात इसमें जानेंगे हम न्यूक्लियोसोम कैसे बनते हैं, न्यूक्लियोइड कैसे बनते हैं। तो ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो आप इसे शेयर करिए, इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, और यदि आप कोई टॉपिक जानना चाहते हैं हमसे तो आप उसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।